आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ गेहूँ के आटे के बहुत ही क्रिस्पी, एकदम करारे बिस्किट की रेसिपी। पर इस बिस्किट को हम बिल्कुल ही नए अंदाज में बनाने वाले हैं, यानी मलाई बिस्किट हम यहाँ पे बना के तैयार करेंगे, एकदम करारे खस्ता बन के तैयार होंगे। मैं इसे आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा ये क्रिस्पी और बढ़िया बन के तैयार होते हैं। और एक बार बना लो, महीनों खाओ, ये जल्दी ख़राब नहीं होते हैं, बहुत ही जल्दी से बन के तैयार होते हैं, एकदम हेल्दी भी हैं। देखिए मैं इसे तोड़ के दिखा रही हूँ कितने ज़्यादा ये क्रिस्पी बने हैं। तो चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं इन बिस्किट को बनाना जो झटपट से बन के तैयार हुए हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो इलायची ली हैं और इन्हें इस तरह से इनका छिलका हटाकर इसके बीज हमें इस्तेमाल करना है। आप चाहो तो इलायची के पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसे डाल लिया है। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे ये बादाम। यहाँ पे मैं चार से पाँच बादाम इसमें डाल रही हूँ। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर मूंगफली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसे भी कूट के डाल सकते हैं। तो यहाँ पे काजू बादाम मैंने दोनों लिए हैं और इस तरह से इनको कूट के तैयार कर लिया है। और जब हम ये बिस्किट खाएंगे तो ये जो ड्राई फ्रूट बीच बीच में आएगा जो खाने में बहुत ही अच्छे लगेंगे, क्योंकि इस ड्राई फ्रूट का क्रंच हमारी बिस्किट में आने वाला है। अब हम क्या करेंगे, हमने यहाँ पे घर की ये ताज़ी मलाई ली है। तो यहाँ पे हमें चार चम्मच केवल ये मलाई का इस्तेमाल करना है। तो इस तरह से मैंने चार चम्मच मलाई डाल दी है और इस तरह से चला लेंगे, क्योंकि इसमें कोई मलाई के लम्स वगैरह ना रहें, तो इसे अच्छे से फेंट लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं इसे इस तरह से फेंट के तैयार कर रही हूँ। साथ में यहाँ पे मैं दो चम्मच तेल का इस्तेमाल कर रही हूँ और इस तरह से मैंने रिफाइंड तेल का इस्तेमाल किया है। और आज हम मलाई बिस्किट बना रहे हैं तो हमें ज़्यादा घी तेल की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है, बहुत ही कम तेल में ये बिस्किट बन जाएगी। एक चौथाई कप यहाँ पे चीनी लेना है। आप यहाँ पे पिसी हुई चीनी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इस तरह से खड़ी हुई चीनी का। अब हम इस तरह से अच्छे से इसे फेंट लेंगे, क्योंकि थोड़ा सा बस हमें चीनी को पिघलाना है, पूरी तरह से नहीं पिघलाना है। तो बस दो से तीन मिनट ही इसे इस तरह से चलाते हुए फेंट के तैयार करेंगे। अब इसमें डालेंगे एक चम्मच ये सफ़ेद वाला तिल। यहाँ पे मैंने ये सफ़ेद वाला तिल का इस्तेमाल किया है, अगर ये नहीं है तो काला वाला तिल का भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। और ये सारी चीज़ें देखें कुछ इस तरह से मैंने चलाते हुए तैयार कर ली हैं। और अब चीनी भी थोड़ा सा पिघल गई है, पर पूरी तरह से नहीं इसे पिघलाया है।
और इस तरह से है। अब हमने जो ड्राई फ्रूट कूट के रखा है, इसे डाल देंगे। इसे डालने के बाद फिर से एक बार इस सारी चीज़ों को मिला लेंगे। अब ये सारी चीज़ें अच्छी से मिल चुकी हैं। तो यहाँ पे अब हम गेहूँ के आटे का इस्तेमाल करेंगे इन बिस्किट को बनाने के लिए, क्योंकि आज हम malai biscuit बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने पहले मलाई को फेंटा और फिर इसमें गेहूँ का आटा एक कप भर के डालना है। तो यहाँ पे अब हम अच्छे से इसे मिला लेंगे और चम्मच से मैंने अभी इसे मिक्स कर दिया है, लेकिन हम इसे हाथों से गूँथ के तैयार करेंगे। तो चम्मच को साइड रख दीजिए और बढ़िया तरीके से इसे हाथों से गूँथ के तैयार कर लीजिए। अब इस तरह से जब आप गूँथेंगे, अगर आपको बहुत ज़्यादा ये गीला लगे डो तो आप इसमें दो चम्मच आटा ऐड कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे ये डो जो है टाइट लगे तो इसमें दो चम्मच के करीब पानी ऐड कर सकते हैं। तो बस इस तरह से आटा आपको लगा के तैयार करना है, इसका टाइट आटा लगाना है। तो देखिए मैंने थोड़ा सा इसमें पानी डाला और इसका एक टाइट डो लगा के तैयार कर लिया। डो को अच्छे से मसल के थोड़ा सा चिकना कर लेंगे ताकि हमारी जो बिस्किट है बहुत ही अच्छी बने। तो इस तरह से मैंने आटा को अच्छे से मसला है। अब देखिए कितना भुरभुरा बढ़िया सा ये आटा बनके तैयार हो गया है। अब इसे इस तरह से हम फैला देंगे और इसी तरह से छोड़ देंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद हम इसे फिर से कंबाइन करेंगे और अच्छे से चिकना करेंगे। यहाँ पे अच्छे से चिकना कर लेना है मलते हुए। अब हम इस आटे को भी निकाल लेते हैं और दो भागों में बांट लेंगे। पहले हमें इसे अच्छे से चिकना कर लेना है, फिर इस तरह से दो भाग में बांट कर दो लोइयाँ तैयार कर लेनी है। दोनों लोइयों को मैंने तैयार कर लिया है। कुछ इस तरह से इन लोइयों को बनाया है। हल्का सा बेल देंगे कुछ इस तरह से। बेलने के बाद इसी तरह से दूसरी वाली भी बेल लेंगे, जैसे अभी बेली है। और इसे काटने के लिए आप कोई भी ढक्कन वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आपके पास बिस्किट का कटर आता है, कुकीज़ कटर जिसे कहते हैं, उससे भी इस बिस्किट को आप काट सकते हैं। तो यहाँ पे देखें, पहले दोनों लोइयों को हमें इस तरह से आपस में मिला लेना है अच्छे से और कुछ इस तरह से एक सा कर लेना है। अब इसे पतला हम बेल के तैयार करेंगे, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे ताकि हमारी जो बिस्किट है ना वो आसानी से सिक जाए और एकदम क्रिस्पी बढ़िया बने। तो बस इस तरह से मैंने बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखा है, इस तरह से बेल के तैयार कर लिया है और एक एक करके बिस्किट को काट लेंगे।
बहुत ही इजीली ये बिस्किट बच जाती है। देखिए, कम समय में आप इसे बना के स्टोर कर सकते हैं, क्योंकि मकर संक्रांति आने ही वाला है तो इन्हें एक बार बनाइए, आप आराम से खाते रहिए। ये जल्दी ख़राब नहीं होती हैं और बहुत ही जल्दी बन के तैयार होती हैं। तो देखिए, इस तरह से मैंने सारी काट के तैयार कर ली हैं। बचे हुए आटे को हम फिर से एक सा करेंगे और एक उसे फिर से बेलेंगे। तो इन बिस्किट को साइड रख देते हैं। तो मैंने इस तरह से पहले बना के रख ली थी और बस फिर इसके बाद मैंने इन्हें तला है। तो इस तरह से बस डो को हम बेलते जाएँगे और इन्हें कट करेंगे। तो देखिए, सारी बिस्किट बस इस तरह से मैंने काट के रख ली और तेल जैसे ही गर्म हुआ तो पहले मैंने एक बिस्किट डाल दी। एक बिस्किट इसलिए डाल दी, पहले हम चेक कर लेंगे ये अच्छे से सिक रही है कि नहीं, ये फटट तो नहीं रही है। अगर आपकी बिस्किट फट रही है, खुल रही है तो आप इसमें दो चम्मच आटा डालकर अच्छे से गूँथ के तैयार कर सकते हैं। लेकिन ये देखें, इस मेज़रमेंट के हिसाब से अगर बनाएँगे तो एकदम परफेक्ट बढ़िया बनेगी, खुलेगी नहीं, जैसे अभी मैंने सेका है। अब सारी बिस्किट हमें इसी तरह से सेक के तैयार कर लेना है। तो एक एक करके हमने बाकी की भी डाल दी। जब मैंने देखा एक अपनी अच्छे से सिक रही थी तो इस तरह से बाकी की भी डाल दी। अब इसका हमें पूरी तरह से कलर चेंज कर लेना है और जब आप ये नीचे से सिक जाती हैं तो आप इसे चाहे जैसे चला सकते हैं, लेकिन जब तक ये अच्छे से सिके नहीं तब तक इस तरह से नहीं चलाना है। जब नीचे से सिक जाए तभी हम इस तरह से इसे चलाएँगे। अब दोनों तरफ़ से इन्हें कलर चेंज होने तक हमें सेकना है। अब देखिए इनका एकदम परफेक्ट कलर आ चुका है, बहुत ही क्रिस्पी और करारी दिख रही हैं। तो इनको निकाल लेते हैं और इनको धीमी आंच में ही सेक के तैयार करना है। अब हम बाकी की भी सेक के तैयार कर लेते हैं, जैसे अभी सेकी हैं। और देखिए ये काफ़ी पतली हैं और फूल कर ये काफ़ी मोटी हो जाती हैं। तो इस तरह से मैंने पाँच से छः बिस्किट एक बार में डाली है, बहुत ज़्यादा नहीं डाली है और इन्हें कलर चेंज होने तक सेक के निकाल लिया है। अब ये सारी बिस्किट बढ़िया परफेक्ट सी बनके तैयार हो गई हैं और जब ये अच्छे से ठंडी हो जाती हैं तभी ये क्रिस्पी रहती हैं। अब मैं इसे आपको तोड़ के दिखा रही हूँ कि कितनी ज़्यादा ये बढ़िया बनी है, दोनों तरफ़ से बराबर सिकी हैं और एकदम क्रिस्पी करारी भी हैं। आज की रेसिपी आपको पसंद आए तो रेसिपी को लाइक ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा।